सो जय हिंद दोस्तों, welcome back to channel. मेरा नाम है पुष्कर और आज की इस वीडियो में जो है ना Xiaomi Pad 6 में wireless display का एक ऑप्शन मिलता है या एक feature मिलता है जिसका यूज़ करके आप बिना इंटरनेट कनेक्शन के अपने विंडोज़ laptop पे या फिर अपने स्मार्ट टीवी पे इस Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को प्रोजेक्ट कर सकते हैं या मिरर कर सकते हैं। किस तरीके से कर सकते हैं वो कंप्लीट हम आपको आज के इस वीडियो में बताएंगे। इसके अलावा भी बहुत सारा डाउट्स या क्वेश्चन होगा कि Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को अगर हम अपने स्मार्ट टीवी पे या फिर विंडोज़ laptop PC पे प्रोजेक्ट करते हैं तो मीडिया आउटपुट जो है वो टैब के स्पीकर के थ्रू प्ले होगा या फिर टीवी या laptop के स्पीकर के थ्रू प्ले होगा। क्या laptop से कनेक्टेड जो कीबोर्ड माउस है वो प्रॉपरली वर्क करेगा या नहीं करेगा। इसके अलावा Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को बड़े डिस्प्ले पे प्रोजेक्ट करने के बाद क्या OTT content भी हम प्रॉपरली बड़े स्क्रीन पे प्ले कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा Xiaomi Pad 6 है और यहाँ पे अगर हम इसके कंट्रोल सेंटर को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें वाईफाई जो है वो ऑन है, बट मेरा Xiaomi Pad 6 किसी भी इंटरनेट कनेक्शन से या किसी भी वाईफाई नेटवर्क से कनेक्टेड नहीं है। दूसरी तरफ ये मेरा विंडोज़ laptop है जो कि विंडोज़ 11 पे चल रहा है एंड इसमें भी अगर हम यहाँ पे कंट्रोल सेंटर को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाईफाई इनेबल्ड है और यहाँ पे एरो के ऊपर अगर हम टैप करते हैं तो अवेलेबल वाईफाई नेटवर्क यहाँ पे शो कर रहा है। बट ये जो मेरा laptop है ये किसी भी वाईफाई नेटवर्क से या किसी भी टाइप के इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, सिर्फ वाईफाई इनेबल्ड है मेरे विंडोज़ 11 वाले laptop में भी और यहाँ पे Xiaomi Pad 6 में भी। बट ये दोनों ही डिवाइस किसी भी टाइप के वाईफाई नेटवर्क से या किसी भी टाइप के इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है। अब नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम Xiaomi Pad 6 के सेटिंग में आते हैं, सेटिंग में आपको यहाँ पे मोर कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिलता है। इसमें आपको wireless display का ऑप्शन मिलता है, इसको सेलेक्ट करना है एंड यहाँ से आपको wireless display को ऑन करना है। अब लास्ट जो दो device as a wireless display हम अपने Xiaomi Pad 6 के साथ यूज किए थे वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे शो कर रहा है, बट फिलहाल अनअवेलेबल शो कर रहा है। अब नेक्स्ट यहाँ पे हम अपने laptop में विंडोज के आइकन पे टैप करते हैं एंड उसके बाद हम यहाँ पे सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में यहाँ पे आपको आना है सिस्टम सेटिंग में एंड यहाँ पे अगर आप स्क्रॉल करते हैं ना तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टिंग टू this PC का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इसके ऊपर टैप करना है। अब यहाँ पे जो सबसे पहला सेटिंग आपको मिलता है, some window and Android device can project to this PC when you say it's okay. और यहाँ पे आपको जो है ना तीन ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे हम available everywhere on secured network वाला ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट किए हुए हैं। आप चाहें तो यहाँ पे अवेलेबल एवरीवेयर वाला ऑप्शन भी सिलेक्ट करके रख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे ask to projected to this PC का ऑप्शन मिलता है और हम फिलहाल यहाँ पे जो है ना every time a connection is requested वाला ऑप्शन सेलेक्ट किए हुए हैं। इसके बाद पिन का ऑप्शन मिलता है जिसमें हम नेवर वाला ऑप्शन सेलेक्ट किए हैं। इसके बाद लास्ट में यहाँ पे आपको एक टॉगल स्विच मिलता है, अगर आप इसको ऑन करके रखते हैं तो आपका PC as a wireless display तभी डिस्कवरेबल रहेगा जब आपका पीसी या laptop जो है वो पावर सोर्स से कनेक्टेड होगा। अगर आप चाहते हैं कि बिना पावर सोर्स के भी आपका पीसी या laptop as a wireless display discoverable रहे तो आप इसको डिसेबल भी रख सकते हैं। अब जैसे ही आप अपने विंडोज laptop या पीसी में सिस्टम सेटिंग में प्रोजेक्टिंग टू this PC वाले पेज पे आते हैं ना, वैसे ही आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे Xiaomi Pad 6 में जो है ना मेरा laptop या पीसी जो है वो इस तरीके से as a wireless display show करने लगा है।
अगर हम यहाँ से इसको सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे कनेक्टिंग शो हो रहा है और यहाँ पे आप मेरे विंडोज़ laptop पे देख सकते हैं कि यहाँ पे Xiaomi Pad 6 is attempting to project वाला ऑप्शन शो कर रहा है। तो यहाँ से अगर हम ओके के ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा Xiaomi Pad 6 का डिस्प्ले जो है वो मेरे विंडोज़ laptop पे प्रोजेक्ट हो चुका है। अब फिलहाल के लिए हम इस wireless display को जो है ना यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देते हैं ताकि हम आपको ये बता सकें कि अगर आप अपने विंडोज़ laptop में सिस्टम सेटिंग में प्रोजेक्टिंग टू this PC वाले पेज पे आते हैं, आपके Xiaomi Pad 6 में आपका laptop जो है वो एज अ wireless display इस तरीके से शो करता है। आप उसके ऊपर टैप भी करते हैं, बट किसी भी कारण से अगर आपको इस तरीके का पॉपअप नहीं आता है तो किस तरीके से आप अपने Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को अपने विंडोज़ laptop पे प्रोजेक्ट कर सकते हैं। तो उस कंडीशन में आपको प्रोजेक्टिंग टू this PC वाले पेज पे जो है ना यहाँ पे launch the wireless display app to project to this PC वाला एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है और इस ऑप्शन के ऊपर आपको कर्सर लेके जाना है एंड इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका विंडोज़ laptop जो है वो इस तरीके से ब्लू स्क्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप अपने Xiaomi Pad 6 पे जो आपका laptop as a wireless display show कर रहा है उसके ऊपर टैप करते हैं तो आपको किसी पॉपअप को सेलेक्ट नहीं करना पड़ेगा, सिंपली आपका Xiaomi Pad 6 का डिस्प्ले जो है वो आपके विंडोज़ laptop पे इस तरीके से प्रोजेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे wireless display feature का यूज़ करके हम अपने Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को अपने विंडोज़ laptop पे प्रोजेक्ट कर लिए बिना किसी इंटरनेट का यूज़ किए। यहाँ पे जो क्वालिटी है प्रोजेक्शन का वो हमको काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके अलावा जो लेटेंसी है वो भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी कम है, काफ़ी ना के बराबर यहाँ पे कोई लेटेंसी देखने के लिए मिलता है। ऐप ओपनिंग क्लोजिंग के एनिमेशंस में थोड़ा सा जिटरनेस जैसा फील होता है, बट उतना चलेगा। अब अपने Xiaomi Pad 6 पे कोई भी आपको ऐसा काम करना है जिसमें इंटरनेट का रिक्वायरमेंट नहीं है, जैसे कि गैलरी में कोई फोटो वीडियो है और आप उसको जो है ना बड़े स्क्रीन पे दिखाना चाहते हैं तो वो आप इस तरीके से दिखा सकते हैं। और एक बार जब आप इस तरीके से अपने Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को अपने विंडोज़ laptop पे प्रोजेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद आप अपने laptop के कीबोर्ड, ट्रैक पैड या आपके laptop से जो भी कनेक्टेड कीबोर्ड या माउस है उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे हम ट्रैक पैड को यूज़ करना स्टार्ट करते हैं, आपको स्क्रीन पे कर्सर दिख रहा होगा। अब ये कर्सर का एक्सपीरियंस उतना स्मूथ नहीं है, बट आप यूज़ कर सकते हैं। किसी ऐप को अगर आपको ओपन करना है तो आप यहाँ से डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं अपने विंडोज़ laptop से। अब ये एक वायरलेस माउस है जो कि मेरे विंडोज़ laptop से कनेक्टेड है और हम चाहें तो इसी माउस से जो है ना टैबलेट को भी यूज़ कर सकते हैं। हम चाहें तो किसी गेम को यहाँ पे लॉन्च कर सकते हैं। और एक बार जब आप इस तरीके से डिस्प्ले को प्रोजेक्ट कर देते हैं उसके बाद जो भी मीडिया आउटपुट होगा वो आपके laptop के स्पीकर के थ्रू ही प्ले होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम अपने laptop के कीबोर्ड को भी यूज़ कर सकते हैं, बट ये डिपेंड करेगा गेम के ऊपर कि किस गेम के साथ कितना बेटर तरीके से कीबोर्ड एंड माउस वर्क करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरीके से जो है ना आप कीबोर्ड एंड माउस का यूज़ करके गेम प्ले कर सकते हैं।
अब अगर आपको अपने टैबलेट में YouTube पे कोई वीडियो प्ले करना है और आप चाहते हैं कि वो बड़े स्क्रीन पे प्ले हो, तो उसके लिए तो आपको इंटरनेट कनेक्शन का रिक्वायरमेंट होगा, तभी आप YouTube पे वीडियो प्ले कर पाएंगे। इसके अलावा इस तरीके से Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को वायरलेसली अपने विंडोज़ laptop पे प्रोजेक्ट करके आप Netflix, prime video या अदर OTT content जो है ना वो अपने बड़े स्क्रीन पे प्ले नहीं कर सकते। अब जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम अपने Xiaomi Pad 6 पे YouTube पे एक वीडियो प्ले कर रहे हैं और वो सेम वीडियो जो है ना इस तरीके से मेरे विंडोज़ laptop पे प्ले हो रहा है। जो मीडिया आउटपुट है वो मेरे laptop के स्पीकर से या laptop से जो भी कनेक्टेड स्पीकर होगा उसी के थ्रू आएगा। बट अगर आप ऐसा सोचते हैं कि एक बार आप अपने टैबलेट पे वीडियो प्ले करके अपने टैबलेट के स्क्रीन को अगर ऑफ करते हैं तो वीडियो प्लेबैक जो है वो भी पॉज हो जाएगा एंड आप देख सकते हैं कि laptop का स्क्रीन भी ब्लैक हो गया। उसके बाद जो है ना आपको अपने टैबलेट को अनलॉक करना होगा एंड वहाँ पे भी लॉक स्क्रीन शो करेगा। जैसे ही आप अनलॉक करेंगे वैसे ही आप देखेंगे कि यहाँ पे प्रोजेक्शन जो है वो कंटिन्यू है, प्रोजेक्शन जो है वो डिस्कनेक्ट नहीं होता है अगर आप अपने laptop के स्क्रीन को ऑफ भी करते हैं तो। बट वहीं पे अगर हम यहाँ पे नेटफ्लिक्स पे कोई कंटेंट प्ले करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वीडियो है वो मेरे टैबलेट में प्ले हो रहा है, जो इसका साउंड है वो मेरे laptop से कनेक्टेड स्पीकर में या laptop के स्पीकर में प्ले हो रहा है। और यहाँ पे जो है ना your plan does not allow watching on external display जैसा शो कर रहा है, because मेरा जो प्लान है ना वो 149 रुपीज़ वाला है, जो कि हम मोबाइल या टैबलेट में ही यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे यहाँ पे अगर हम प्राइम वीडियो पे भी कोई मूवी स्ट्रीम करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे laptop पे जो है ना ब्लैक स्क्रीन शो कर रहा है, जो मीडिया आउटपुट है वो मेरे laptop के स्पीकर के थ्रू प्ले हो रहा है, बट वीडियो जो है वो मेरे यहाँ पे टैबलेट पे प्ले हो रहा है। तो मतलब कि OTT contents को जो है ना आप इस तरीके से मिरर नहीं कर सकते हैं। अब नेक्स्ट अगर आपको ये वायरलेस डिस्प्ले या प्रोजेक्शन को डिस्कनेक्ट करना है तो आपको अपने टैब के सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में अगेन यहाँ पे मोर कनेक्टिविटी ऑप्शन में जाना है, wireless display में जाना है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्टेड शो कर रहा है, इसके ऊपर टैप करना है एंड यहाँ से आपको इसको डिस्कनेक्ट कर देना है। सिमिलरली अगर आप Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को wireless display feature का यूज करके अपने स्मार्ट टीवी पे प्रोजेक्ट करना चाहते हैं या मिरर करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में दो रिक्वायरमेंट है। आपके स्मार्ट टीवी में वाईफाई होना चाहिए, भले ही आपका स्मार्ट टीवी किसी भी नेटवर्क से कनेक्टेड हो या नहीं हो, जैसा कि हम आपको laptop के साथ दिखाए कि वाईफाई इनेबल्ड होना चाहिए, किसी इंटरनेट से कनेक्टेड हो या नहीं हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और दूसरा कि आपके स्मार्ट टीवी में बिल्ट इन miracast का feature होना चाहिए या वायरलेस डिस्प्ले को इनेबल करने का ऑप्शन होना चाहिए। अब फिलहाल मेरे पास यहाँ पे Redmi का ये fire TV है और इसके अगर हम सेटिंग में जाते हैं, नेटवर्क सेटिंग में जाते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें वाईफाई का feature मिलता है और वाईफाई को फिलहाल हम यहाँ पे ऑन करके रखे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम डिस्प्ले एंड ऑडियो सेटिंग में जाते हैं एंड यहाँ पे अगर हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पे इनेबल डिस्प्ले मिररिंग का ऑप्शन मिलता है। तो सिंपली यहाँ से हमको इनेबल डिस्प्ले मिररिंग के ऑप्शन को सेलेक्ट करना है एंड उसके बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से स्क्रीन शो करने लगेगा। आपके टीवी में ये feature जो है वो miracast के नाम से भी हो सकता है। तो अपने टीवी में इतना करने के बाद आपको आ जाना है वापस से अपने Xiaomi Pad 6 के सेटिंग में, मोर कनेक्टिविटी ऑप्शन में, wireless display में एंड यहाँ पे जो है ना अब आप देख सकते हैं कि मेरा टीवी जो है वो इस तरीके से शो कर रहा है। I hope आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि मेरा टीवी का नेम यहाँ पे शो कर रहा है एज अ wireless display. इस ऑप्शन को जस्ट हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, कनेक्टिंग यहाँ पे शो कर रहा है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे टीवी पे मेरे Xiaomi Pad 6 का डिस्प्ले जो है वो इस तरीके से प्रोजेक्ट हो गया है। और एक बार जब आप अपने Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को अपने स्मार्ट टीवी पे प्रोजेक्ट कर लेते हैं तो जैसे आप laptop के साथ प्रोजेक्ट करके यूज़ कर पा रहे थे Xiaomi Pad 6 को, सिमिलरली आप टीवी के साथ भी प्रोजेक्ट करके यूज़ कर पाएंगे। यहाँ पे भी जो प्रोजेक्शन का क्वालिटी है वो ओके है एंड यहाँ पे लेटेंसी जो है ना वो आप खुद से क्लियरली देख सकते हैं, कोई खास यहाँ पे लेटेंसी नहीं है, हल्का जिटर या स्टटरनेस जैसा जो है वो फील हो रहा है। ऐप ओपनिंग, क्लोजिंग या एनिमेशंस में हल्का सा जिटर या स्टटरनेस जैसा फील हो रहा है। बाकी यहाँ पे प्रोजेक्शन का क्वालिटी जो है वो काफ़ी अच्छा है। एंड इस प्रोजेक्शन को डिस्कनेक्ट करने के लिए आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में मोर कनेक्टिविटी ऑप्शन में wireless display में जिस तरीके से laptop के साथ कनेक्ट और डिस्कनेक्ट किए थे, सिमिलरली यहाँ पे भी आप जो है ना अपने टीवी के साथ जो प्रोजेक्शन है इसको भी डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में देखिए किस तरीके से आप अपने Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को wireless display का जो ऑप्शन या feature मिलता है उसका यूज़ करके कैसे आप अपने Windows 11 पे बेस्ड laptop PC पे या अपने स्मार्ट टीवी पे प्रोजेक्ट कर सकते हैं या मिरर कर सकते हैं बिना किसी इंटरनेट कनेक्शन के। बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है कि जिस भी डिस्प्ले पे आप Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को मिरर करना चाहते हैं या प्रोजेक्ट करना चाहते हैं वहाँ पे बिल्ट इन miracast का सपोर्ट होना चाहिए। आपका laptop PC हो या आपका स्मार्ट टीवी हो, वहाँ पे बिल्ट इन miracast का सपोर्ट होगा, तभी आप बिना इंटरनेट कनेक्शन के ईजिली वायरलेसली प्रोजेक्ट कर पाएंगे Xiaomi Pad 6 के डिस्प्ले को। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। इसी तरीके के और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। बाकी इस चैनल के रिगार्डिंग या वीडियोस के रिगार्डिंग कोई भी आपका एडवाइस हो, सजेशन हो, कॉमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।